वैज्ञानिकों के साथ पहले ही चर्चा हो चुकी है। वैज्ञानिक आश्वासन देते हैं, हवा में जलवाष्प या बादल होने पर कृत्रिम बारिश को गिराना संभव है। मौसम विज्ञानियों के अनुसार 20 से 21 नवंबर को दिल्ली में भी ऐसी ही स्थिति रहने की संभावना है। वैज्ञानिक इस महीने कृत्रिम बारिश कराने की योजना बना रहे हैं। बादल उच्च स्तर के प्रदूषण वाले क्षेत्रों में फैल जाएगा। शोधकर्ता एक विशेष विमान में दिल्ली के आसमान में कृत्रिम बादलों को लॉन्च करेंगे। उम्मीद है कि इन कृत्रिम बादलों से राहत की बारिश कम होगी और राजधानी का आसमान प्रदूषण से मुक्त होगा। दिल्ली में प्रदूषण ने चिंता बढ़ा दी है। पिछले कुछ दिनों में जहां दिल्ली में एयर इंडेक्स क्वालिटी या AQI खतरे के निशान को पार कर गया है, वहीं दिल्ली इस स्थिति से बाहर निकलने का रास्ता तलाश रही है। दिल्ली सरकार के अनुसार 20 नवंबर के आसपास cloud seeding के माध्यम से कृत्रिम बारिश प्रदान करने के प्रयास किए जाएंगे। मुंबई, कोलकाता और दिल्ली दुनिया के सबसे प्रदूषित शहरों में से हैं। इस स्थिति में IIT Kanpur दिल्ली में प्रदूषण को रोकने के लिए कृत्रिम बारिश के विचार में एक समाधान के साथ आने जा रहा है। अगर स्थिति ऐसी ही रही तो दिल्ली के लोग 20 से 21 नवंबर के बीच कृत्रिम बारिश देख सकते हैं। दिल्ली के पर्यावरण मंत्री Gopal Rai cloud seeding कृत्रिम बादलों को बनाने या प्रत्यारोपित करने की प्रक्रिया है। जैसे फसलों के बीज बोए जाते हैं, वैसे ही आकाश में बादलों के बीज बोए जाते हैं। Cloud seeding के लिए न केवल उपयुक्त मौसम की स्थिति की आवश्यकता होती है। IIT Kanpur के शोधकर्ताओं के अनुसार कृत्रिम बारिश के लिए विशिष्ट मौसम की स्थिति की आवश्यकता होती है, जैसे कि पर्याप्त आर्द्रता और उपयुक्त हवा। कृत्रिम बारिश के लिए अनुकूल वातावरण बनाने के लिए मौसम थोड़ा संशोधित है।